नमस्कार दोस्तों, एगले टीवी दी इस वीडियो वी तो अड़ा स्वागत है इस वीडियो वीच आपा PS PCL द्वारा करवाई जा रही डॉक्युमेंट वेरिवकेशन तो बाद होनवाली प्रोसेस दी गल करांगे मेरी पूरी कोशी ही रहेगी कि इस वीडियो वीच मैं तो अड़ा हारी के डाउट क्लियर कर सका इसलएं वीडियो नू बिना स्किप किते लास तक जरूर देखना बाद वीच होनवाली प्रोसेस तो पहला आपा थोड़ी बहुत हुन्दी गल कर लनने है कुछ को मीदवारां दी डीवी हो चुकी है ते कहियां दी होनी बाकी है मैं सजेस्ट करूँगा के जिनना मीदवारां दी डीवी होनी हले बाकी है ते उनना ने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी ता उपर आई बटन दे क्लिक करके उस वीडियो नो जुरूर देखो उस वीडियो विच मैं डॉकुमेंट वेरिवकेशन दा सारा प्रोसेस से एक्स्प्लेइन किता सी हुन इस वार डीवी दोरां जातर लडीसी उमीदवारा नो कंप्यूटर सर्टिफिकेट नो लेके कई प्रॉप्लम्द आ रही हैं कई उमीदवारां दे कंप्यूटर सर्टिफिकेट दे अबजेक्शन लगी है मैं अपनी पिछली वीडियो विच के हासी के कंप्यूटर सर्टिफिकेट दे तो B कंटे या इस तो जादा लिखे हों इस तो लावा पासिंग सर्टिफिकेट उपर मार्क सी रिटेल होए जा पासिंग सर्टिफिकेट उलावा अलागतों मार्क शीट होए अते कुछ को मीदवारा जहे विसी जिना दे certificate उपर serial number नहीं लिख्या होया सी जिस कारणों ना दे certificate उब्जेक्शन लग गई इसलिए certificate उपर serial number भी चेक कर लो बाकी कब्राउं दी जरूत नहीं है तो आडे certificate उब्जेक्शन लगी है तो उन्हों reject नहीं किता गया तुसी जेडे भी इंसिट्यूट तो हे computer course किता है उन्हानों मिलो जिनना दे computer certificate ते कंटे mention नहीं तो letter pad ते लखवालो के हे course का टुका 102 कंटे या उस तो जादा दा है जेका तो आडे certificate ते mark दी डिटेल नहीं है ता उहो बनवालो ते जे तो आडे certificate ते serial number नहीं लिखया तो उसनू भी ठीक करवालो जिनना उमीद वाराँ दे DV नू हले time है वो पेला ही ये सब ठीक करवालो बाकी मैं तो नू अपनी पिछली वीडियो विच भी दस्या सी के तुसी चाहे computer विच ग्रेजुएशन ही क्योना किती हुए ता उनू फिर भी computer दा certificate पेश करना ही पवेगा इसलिए इस समस्यादा भी हल कर लो हुना पांट डिटेल विच डीवी तो बाद होनवाले प्रसेस दीगाल करांगे मेरी कोशी रहो के सब कुछ यंगी तरह explain कर सका पर जेकर कुछ रह गया ता तुसी कमेंट करके जरूर पुछना अत्ते जेकर मेरा कोई LDC दोस्त इस वीडियो नो देख रहा है ता मैं उन्हों रिक्वेस्ट करूंगा के तुसी कमेंट सेक्शन वीच जाओ अत्ते इनना उमीदवारां द्वारा पुछे के सवालां दा जवाब देके इनना दी मदद करो हो सकदा है के मैंनो किसी गल बरे ना पता होवे यात्ते मैं सही तरी के नाल समझा ना सका इसलिए तुसी इनना उमीदवारां द्वारा पुछे के स्वालाएं जवाब दे के इनना दी मदद जरूर करना दोस्तो हुन सब तो पहला ता जेड़े उमीदवार पहले बार चे अपसंसी और नो दुबारा बलाया जाओगा इस तरह करदे करदे इस प्रोसेस नो मी ना कला जूगा फिर मी ने वादा कराहीं तो नो ओफर लेटर पे जाजावेगा इहे ओफर लेटर कुछ इस तरह दा होवेगा हुन जी में इस दा नाम ही ओफर लेटर है ता एहे बिजली बोड़ वलो एक जॉब ओफर है के एहे साधी जॉब है जिस देली तुसी योग मीदवार हो तुसी इस दी प्रिख्या पास किती है जे कर तुसी नौकरी करना चानने हो ता एहे नौकरी दा वेरवा है एह सब रूल्स हन अते जे कर तुसी सबनल सैमत हो ता इन्य तारीक नू इन्य वजे इस जगा ते एहे सारे डॉक्यमेंट त्यार करवा के पहुंच जाओ एहे पिछली वार पर ती होया अल्डी सी दा ओफर लेटर है जुरूरी नहीं के इस वार भी इहे बिलकुल अजेहा ही होवेगा इस विच थोड़े बहुत चेंजस हो सकते आन इस विच तौनू सारा नौकरी दा वेरवा दता होगा ते तौनू दस्या होगा के तुसी एहे सारे डॉक्यमेंट ट्यार करवाने यान इस ओफर लेटर अते सारे डॉक्यमेंट जी पीडिएफ मैं तौनू डिस्क्रिप्शन विच दे दूँगा एहे तौड़े नौलेज दे ले यान इनननू पड़ो अते समझो ता जो इनननू बनवान समय तौनू कोई दिक्कत ना सब तो पहला ता तो अड़ा मेडिकल तो अड़े ओफर लेटर दे आखिर विच कुछ इस तरह लिख्या होएगा सिवल सर्जन तो अड़े जिले दा नाम नूपेज दे होए बेंती कित्ती जान दी है के तो अड़ा नाम तो अड़े पिता दा नाम दा डाक्ट्री मौयना क परणदा प्रबंद कित्ता जावे मेडिकल करवान ले तुसी एहे ओफर लेटर टैंथ दा सर्टिफिकेट अते तिन पासपोर्ट साइज फोटोस लेके जिले दे सीमों दफ्तर पहुंचना है उत्ते सुप्रीडेंडेंड तो अड़ा ओफर लेटर देखके तो अड़ा न आये हो तो अड़ी जगाते कोई होर नहीं आया फिर तो अनू इस तरह आंदा फॉर्म देता जावेगा जिसनू लेके तुसी जिले दे सरकारी हफ्साल पहुंचना है हॉस्पिटल पहुंचके तुसी ओपीडी स्लिप लेलो अते मेडिकल फीस दी परची कटवालो उन्हान आये हैं इसलिए पहला ही अपनी ओपीडी स्लिप पते मेडिकल वाली परची दी सत तथ फोटो कॉपिस करवालो फिर इक एक करके अनू सारे डॉक्टर अंकोल जाना है अख्छाना दॉक्टर कन्ना दॉक्टर गले दा डॉक्टर हड्डिया दॉक्टर वगैरा वगैरा तो medical विच सिर्फ ओही उमीद बार पास नहीं होंदे जिनना नूँ कोई serious problem होए कोई serious बिमारी होए जेकर तो अनूँ कोई छोटी मोटी problem है ता ID कोई गाल नहीं कर तो अधे चश्मा लग गया होया था हाँ तो अधी एक खांदा नंबर इस फॉर्म ते लिखिया जावेगा पर यह कोई एड़ी गाल नहीं के तो अनूँ अयोग करार दे दिता जावेगा इसलिए जेकर तो अनूँ कोई छोटी मोटी problem है ता कब रहो ना सारे डॉक्टर सो चेक करवाके तुसी यहे फॉर्म लेके वाफ़त सीमो दफ्तर जाना है उत्ते सब कुछ चेक करना तो बात आनूँ तो अधा medical certificate दे दिता जावेगा इस तो बाद गाल कर लन्या शौटी बांड दी बांड नो बनवान ली तुसी PSPCL दा कोई करमचारी पहलने इलाबके इस बांड विचे लिख्या होवेगा के जेकर तुसी तिनमी ने दा नोटिस दा बिना प्रोबेशन विचे जॉब छाड़ दे हो ता तो अनू जर्मान ना पर ना पावेगा अते PSPCL दा हो करमचारी तो अधी गवाही दावेगा जर्मान ना होंदा है तो अधी तिनमी ने दी सेलरी प्लस जेकर तो अधी ट्रेनिंग लगी है ता तो अधी ट्रेनिंग दा खर्चा उन सेलरी नू लेके भी कई उमीदवारां दे सोहाल हन के हे किन्नी होवेगी देखो प्रोबेशन विचे तो अनू डीसी रेट मिलेगा अलग अलग शेहरां देह साब ना लेस विच थोड़ा बहुत फार्क हुंदा है देखो हे एक LDC दी पेसलिप है तो अधी टोटल सेलर इननी को होवेगी अते EPF बगेर कटके तो अनू 11,300 इन हैंड मिलुगा एहे तनखा भी थोड़े थोड़े समय बाद 200-300 रुपया वाद दी रहन दी है उन ट्रेनिंग नू लेके भी कई उमीदवारां दे सोहाल सी इस दी भी गल कर लनने है तो अधी जोइनिंग हो जान त बास 60-60 बैच बनाया जाओ ते TTI शक्ती विहार बढ़ूंगर विखे तो अधी चार हफतें दी ट्रेनिंग लगू कईयां दी ट्रेनिंग जोइनिंग तो कुछ के समय बाद ही शुरू हो जान दी है ते कईयां दी ट्रेनिंग साल देर साल बाद भी आन दी है ता जेकर तिनमी निला नोटिस दाई बिना जॉब छाड़ देओ ता तो अनू तिनमी निली सेलरी प्लस ट्रेनिंग दा खर्चा जो कि अप्रॉक्स पंजात तो 55,000 दे करीब हुंदा है पर ने पैंदेयान एहे बॉन्ड तुसी किसी भी नोटरी वाले तो टाइप कर वासर देओ अ अत्ते सुविदा के अंदर विच एहे बन जानदा है अत्ते तो अड़ी एक फोटो भी होवेगी फिर तुसी इस तरह हलफिया ब्यान बनवाऊना है जिस विच लिख्या होएगा कि तुसी किसे सरकारी बोर्ड या कॉर्परेशन दी नोकरी तो बरखास नहीं किते होए तो सारियां शर्ता मान दे हो फिर तो अड़ा क्रेक्टर सेटिफिकेट जिस्ते एमसी या सरपांच दी मोहर होए फिर जिमें मैं तो पहला ही दस्या है कि ओफर लेटर दे आखिर विच लिख्या हुएगा कि तुसी किनी तारिक नो केड़ी जगाते एहे सारे डॉक्यमेंट ब भी इननों जल्दी वेरिफाई करवा सकते हो तो ताड़े सारे उरिजिनल सेटिफिकेट जमा हो जानगे इसलिए इनना दी फोटो स्किच के या इनना दी पीडिये फाइल बना के ड्राइव इच सेव रखो एहे अगे कमा सकते हान उन जद्दा आई बीपेस दा रिजल्ट आया है उद्दो तो शोशल मीडिया ग्रूज दे बिच बैंक वज़स पीएसपीसेल होई पई है इस दी भी थोड़ी जही गालकार लनने है देखो बैंक बिच स्टार्टिंग सेलरी की बाई हजार दे आसपास होएगी जद्के पीएसपीसेल लडिसी दी सेलरी तिन साल ल बिच जादा वर्क प्रैशर नहीं हो अनु अपने कार्तों तीम किलो मीटर दे रेडियस विच ही पोस्टिंग मिल जान दी है हाँ कुछ कुमीद वारा नु पीएसपीसेल विच भी थोड़ी जही दूर पोस्टिंग मिल दी है पर इन्नी जादा दूर नहीं इस तो इलावा बैंक विच सिर्फ सेकेंड या ते फोर्थ सेटरडे दी चुटी हुन दी है जादके पीएसपीसेल विच हर एक सेटरडे दी चुटी हुन दी है पर जेकर तुसी एसी विच कम करन दयाद दी होता तो पीएसपीसेल विच एसी नहीं मिलेगा मैं जो भी अब्जर्व किता हो दासर हैं यह मेरा अपना अपीनियन है जे कर बैंक विच जॉब करना ही तो अड़ास अपना रहा है ता तुसी बैंक नो ही चुनो पर जे कर तुसी एक बैलन्स लाइफ जीना चानने हो ता तो अड़ेली PSPCL एक वधिया उप्शन है मैं जेही भी परसन देखे ने जिनना दा बैंक दा एक्जाम कलियर हो गया सी यते उन्ना ने प्रोबेशन बिच PSPCL दी जॉब चाड़ ती पर जेही भी देखे ने जिरे बैंक विच चुप पियो दी जॉब चाड़ के वी LDC लगगे सी ता दोनो तरह दे लोग हुन देयान ता तुसी देखो तुसी केड़ी जॉब चे कमफरटेबल फील कर दे हो दोस्तों मैंनू यह यूट्यूब चैनल बनाएनू हले मही ना की होया है आते मेरे सब्सक्राइबर सिर्फ देख रही हैं मैंनू वीडियो बना उनली मोटिवेशन ओदो मिल दी है जदो मेरी वीडि चैनल नू सब्सक्राइब करो वीडियो नू लाइक करो अते इस वीडियो नू अपने दोस्तानाल शेयर करो एह जानकारी किसे दे काम मा सगदी है तानवाद